EDUHUB-PSC में आप लोग का फिर एक बार स्वागत है। आज जैसा कि हम पिछले वीडियो में बताए थे कि दो कॉपी मंगवाए हैं हम, इसमें एक GS paper 2 का, जिसको पिछले वीडियो में दिखाए हुए थे कि किस तरह से मार्किंग किया गया है और किस तरह से प्रयास किया जाना चाहिए BPSC में, मतलब अच्छे मार्किंग के लिए। आज हम history का दिखा रहे हैं। ये history मेरा ऑप्शनल पेपर है। इसमें आप सबसे पहले इसका क्वेश्चन का स्ट्रक्चर समझ लीजिए कि कितने क्वेश्चन होते हैं इसमें और कितना लिखना पड़ता है। तो ये इसमें दो सेक्शन होते हैं मूल रूप से। फर्स्ट सेक्शन में जो है वो आपको एंशिएंट और मेडिएवल से क्वेश्चन रहता है और सेकंड सेक्शन में मॉडर्न और वर्ल्ड से क्वेश्चन रहता है। तो दोनों सेक्शन में 6 क्वेश्चन, 3-3 क्वेश्चन, एक सेक्शन 1 से 3 क्वेश्चन, सेक्शन 2 से 3 क्वेश्चन। सेक्शन 1 से आप 2 या 1 लिख सकते हैं और सेक्शन ए में क ख होता है, फिर सेक्शन बी में मतलब क और ख, मतलब 2 पार्ट उनका भी 2 पार्ट इनका भी है। तो मतलब दोनों को मिला करके 3 क्वेश्चन लिख सकते हैं और उसमें भी सेक्शन B2 में भी दोनों को मिला करके 3 क्वेश्चन मैक्सिमम आप लिख सकते हैं। इसमें कुल क्वेश्चन 6, इस तरह से 3 3 6 क्वेश्चन लिखना पड़ता है। और देखिए हम 6 क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे। फर्स्ट क्वेश्चन 1 से 7 पेज तक लिखे हुए हैं, उसमें 29 मार्क्स मिला है, बहुत अच्छा मार्क्स मिला है इसमें BPSC में। इस तरह से ये 29 मार्क्स आपका अच्छा मार्क्स माना जाता है ये ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट के लिए। और फिर 7 से 12 सेकेंड क्वेश्चन जो लिखे हैं 7 से 12 पेज तक लिखे हैं, उसमें 28 मार्क्स मिला है। थर्ड क्वेश्चन 22 मार्क्स मिला है, फोर्थ क्वेश्चन 27 और 5 क्वेश्चन 26 और 6 क्वेश्चन जो है लास्ट क्वेश्चन 25 मार्क्स मिला है। तो इस तरह से कुल मिलाकर 157 मार्क्स है। मतलब ये इस बार जो history का है मार्किंग काफ़ी ख़राब किया गया है। 64th में आप लोग देख सकते हैं कि 64th में जो history से है शायद ही 1-2 स्टूडेंट जो है उसका मतलब ये 51 57 से ज़्यादा मार्क्स होगा। आप देख सकते हैं कि इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन सेकंड क्वेश्चन हम अटेम्प्ट किए थे, फर्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किए थे और इसमें 29 मार्क्स दिया गया है। हम इसको धीरे धीरे ऊपर कर रहे हैं ताकि आप इसको पढ़ सकते हैं अगर पढ़ने का मतलब इच्छा हो तो। और इस तरह से आप इसको देख करके अपना एक रणनीति बना सकते हैं। यदि आपका ऑप्शनल history है तो किस तरह से लिखे ताकि और बेहतर मार्क्स उठाया जा सके एग्जाम में। ये कंटेंट तो ज़रूरी है, जैसे कि पिछले वीडियो में भी हम बताए थे और इस वीडियो में भी बता रहे हैं, कंटेंट काफ़ी ज़रूरी है। लेकिन 64वीं BPSC में जो पैटर्न क्वेश्चन का था वो काफ़ी पिछले BPSC के अपेक्षा अलग था।
इसमें दो दो क्वेश्चन जोड़ करके दिए गए थे और मतलब मौर्य वंश से जो क्वेश्चन भी पूछा था वो भी मतलब अनोखा क्वेश्चन था। तो ये इस तरह से जो है ये history optional, इसको देख करके आप तैयारी कर सकते हैं। ये मतलब राइटर का नाम लिखा हुआ इस समय इम्पोर्टेंट हो जाता है। यदि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर लिखना। दूसरा क्वेश्चन जो उस था वो अलाउद्दीन खिलजी को लेकर के लिखे थे हम। और मेरा सबसे कमज़ोरी शायद लग रहा है कि इसमें जो है थोड़ा राइटिंग और इम्प्रूव करना पड़ेगा। राइटिंग इम्प्रूव करने के साथ साथ कंटेंट और थोड़ा देना चाहिए था, क्योंकि 157 भी मार्क्स जो है ठीक ठाक मार्क्स है, लेकिन और मार्क्स अगर इम्प्रूव हुआ तो अच्छे पोस्ट मिल सकता है बीपीएससी में, क्योंकि बीपीएससी में एक दो पोस्ट नहीं होते हैं, काफ़ी पोस्ट होते हैं, 22, 23, 24। और अगर आपको बिहार प्रशासनिक सेवा या बिहार पुलिस सेवा लेना है तो ऑप्शनल बताया जाता है कि कम से कम मतलब 180 190 मार्क्स रहे तो बेहतर होगा। तो यही हम मतलब ऑप्शनल के बारे में बता रहे हैं। और एक चीज़ है, आप मतलब अगर history की तैयारी करना चाह रहे हैं तो आप अभी से ही उसमें लग जाइए। एक ही बार पीटी और मेंस की तैयारी करना चाहिए, ये नहीं कि हाँ ये अलग बात है कि पीटी का एग्ज़ाम के समय में सब कुछ छोड़ करके एक महीना पीटी पे देखा ध्यान दिया जाता है। और बीपीएससी यूपीएससी के स्टूडेंट को पहले से ही मेंस और पीटी दोनों का साथ में किया जाता है।